डिवेन रिडगर संसकार पब्लीक स्कूल जो आज दिन आंको निसना उमर को लगभगी 11 बचे तक स्कूल बंद रहा है वही छोटे-छोटे बच्चे स्कूल के बाहर बैचे-बैचे वापस लौट आए जिवेदार अरिकारी भी नहीं दे रहे हैं ध्यान स्कूली छोटे-छोटे बच्चे 10 से 5 किलोमेटर के दूरी से आते हैं लेकिन स्कूल बंद होने पर वापस लौट जाते हैं छात्रों की माने तो हफते में 2 या 3 दिन बाद भी रहता है स्कूल और कई दिन हाफ छुटी से छुटी कर दी जाती है आज जब 11 बचे के लगभग देखा गया तो स्कूल बंद रहा स्कूल के बाहर बच्चे बैठे रहें कुछ बच्चे वापस चले गए लेकिन स्कूल के कोई भी करमचारी नहीं आए विद्याले का ताला तक नहीं खुला बच्चों के एक बारुद्वारा पताये गया कि हम लोग माह में फीस देते हैं और प्राइवेट स्कूल ले पढ़ते हैं लेकिन इसमें किसी भी प्रकार की सुईधा नहीं है ना तो सुईधा बहुत ही दूर पढ़ाई के लिए विद्याले भी नहीं खुलता आए दिन बच्चों को हमारे वापस घर जाना पड़ता है संसकार इस्कूल नौ बज़े से लगती है साड़े तीन बज़े चुट्टी हो जाती है कल एक बज़े हो गई आज की शुट्टी कर देते हैं के बज़े गया है अभी दग कोई स्कूल नहीं खुला कि आपके बच्चे पढ़ते हैं कौन सी किलास में तो पढ़ाई तो बच्चों की क्या पढ़ाई पढ़ाई ये क्या है क्या नाम है आपका हमारा नाम हर परसाथ मिस्कार में आए खाड़े आप के लिए खाड़े कैसा क्यों कितना बज़े गया है क्यों नहीं खुला है कितने बज़े से स्कूल लगता है अच्छा क्या बताये गए थे कि छुट्टी है कि कहा है कहां से आते हैं आप कितने किलोमीटर दूर से पांच किलोमीटर थे कब चुट्टी होती है कल कितने बज़े होई कर देली नहीं लगता क्या कि आप कितने बज़े चुट्टी हो जाती है कितने बज़े लगता इस्कूल नाइन वज़े से लगता है तो आज क्यों नहीं लगा अभी तक कहां से आए हो सभी लोग देवनाद से चुट्टी के लिए बताये नहीं थे कि आज की चुट्टी है क्या नाम है इस्कूल का आपके क्या इस्कूल डेली लगता है कितने दिन लगता है कितने दिन छुट्टी हो जाती हपते में अच्छा 3-4 दिन बंद रहता है स्कूल है और कहां से आप लोग आते हैं अच्छा देवन नंगर से आज क्यों नहीं खुला है कितने बज़े से स्कूल का टाइम था आज कितना बज़े गया अभी अभी कोई नहीं आया तो आप लोगों की पढ़ाई तो डिश्टर्ब होती होगी कैसे कैसे पढ़पाते हो क्या नाम है आपका कौन से किलास पढ़ते हो तो आप लोगों की पढ़ाई डिश्टर्ब है